हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मा यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम लोग कंपनी अकाउंट स्टार्ट करेंगे और हम लोग इस वीडियो में कंपनी अकाउंट के बेसिक्स पढ़ेंगे तो सबसे पहले हमें पढ़ना है कि कंपनी चो होता है वो फंड कैसे रेस करता है त तो कैसे fund raise करता है वो लोग shares के through raise करता है तो पहला हम लोगों पढ़ना है procedure of raising funds through shares सबसे पहले company market में अपना prospectus issue करता है तो जब prospectus market में issue हो गया तो तीन case हो सकता है हमारे पास या तो first case है सबसे पहला कि full subscription, full subscription मतलब कि जितना share company issue किया था market में सारा subscribe हो गया मतलब कि सारा share खरीद लिया है कोई application received for full issued share ठीक है full issued share मतलब कि अगर company एक लाग share issue कर रहा है तो पूरा subscribe भी एक लाग ही हो गया तो वो case first में आ जाएगा ठीक है एक लाग share issue किया था और एक लाग subscribe भी हो गया तो इसको हम लोग बोलेंगे fully subscribed फूली सब्सक्राइब फूली सब्सक्राइब फूली सब्सक्राइब फूली सब्सक्राइब means example देखते हैं इसका इस example को लेते हैं हम लोग अगर company एक लाग issue कर रहा है शेयर तो उसमें subscribe कम हुए मतलब एक लाग से कम हुए असी अधर सब्सक्राइब हो गया ठीक है तो यह हम लोग कुद दिख रहा है कि यह under subscription है तो यह second case में आ जाएगा और third case है हमारे पास over subscription over subscription मतलब होता है कि जितना issue किया था उससे जादे सब्सक्राइब हो गया मतलब कि अगर एक लाग issue किया था तो एक लाग से जादे सब्सक्राइब हो गया अगर एक लाग issue किया था company तो पब्लिक ने subscribe एक लाग 20,000 कर लिया तो इसको हम लोग बूलते अंडर सब्सक्रिप्शन अगर फुल सब्सक्राइब होगी है उसको बूलेंगे फुली सब्सक्रिप्शन अगर कम हुआ है उसको बूलेंगे अंडर सब्सक्रिप्शन और अगर जादे subscribe कर लिया इस शूर से तो उसको बूलेंगे हम लोग over subscription तो हम लोग को अलग-अलग पढ़ना है कि तीनों case में अलग-अलग हम लोग कैसे entry pass करते हैं ठीक है तो हम लोग इसका आगे दिखते हैं सबसे पहला देखते हैं कि fully subscription में case first है fully subscription तो हम लोग देखेंगे कि full subscription के case में accounts कैसे बनाया जाता है फिर second हम लोग देखेंगे under subscription में और third देखेंगे over subscription में तो अगर full subscription हो गया है तो उसमें हम लोग को कुछ भी करना नहीं होता है direct allotment बनी मांगा जाता है एक share चो होता है वो कई parts में divide होता है जैसे कि अगर एक share है और एक share का दाम है एक share है और एक share का दाम है दस रुपया ठीक है तो 10 रुपय को जनेरली company एक बार में दहीं मांगती है इसको अलग अलग parts में मांकती है तो अगर दो रुपय मांग रही है application पर 3 रुपय मांग रही है allotment पर और पांच रुपय मांग रही है पहले वाला को हम लोग बोलते हैं अप्लिकेशन सेकेंड होते हैं और थर्ड होता है कॉल्स कॉल्स में भी एक से जाधे कॉल मांग रही है तो यह फस्ट कॉल बन जाएगा और उसके बाद इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं इंस्टाल्मेंट पेमेंट तो अगर फुली सब्सक्रिप्शन रहेगा तो अगर फुली सब्सक्रिप्शन रहेगा तो उसकेस में कंपनी डेरेट क्या करेगा अलॉट्मेंट मनी मांगेगा ठीक है और अलॉट्मेंट मनी मांगने के बाद क कॉल मनी मांगेगा और कॉल मनी रिसीव करेगा ठीक है एक बार फिर से देखते हैं लोग फुली सब्सक्रिप्शन का तो फुली सब्सक्रिप्शन में सबसे पहले क्या कर रहा था जितना इशू किया था उतना से सब्सक्राइब वह था उसको फुली सब्सक्रिप्शन बोलें उसके बात company allotment money मांगेगा, allotment money receive करेगा और final money मांगेगा और उसको receive करेगा अब हम दोग दिखते है case second Case second है हमारा under subscription तो under subscription में हमारे पास दो case है एक है minimum subscription received और एक है minimum subscription not received minimum subscription received मतलब होता है कि company जैसे एक लाख शेर इशू किया है minimum subscription मतलब होता है कि अगर company एक लाख रुपे शेर इशू कर रही है और company ने बोल रखा है कि 90% share हमारा subscribe होना चाहिए तभी allotment करेंगे चीक है तो इसमें minimum subscription कितना हो गया 90% तो हम लोग यहाँ पढ़े दो case है एक है minimum subscription received और दूसरा है minimum subscription not received तो जब minimum subscription received हो जाएगा तो उस case में हम लोग allotment money मागेंगे और फिर allotment money लेके बाद में further calls money मागनेंगे ठीक है यह case तो मारा easy था लेकिन अगर minimum subscription received नहीं होगा मतलब कि 90% से कम अगर share subscribe हो रहा है तो उस case में जितना भी application money मिला है वो सारा return कर देंगे जिससे लिये थे ठीक है अब third case हम लोग दिखते हैं third case है हमारा over subscription over subscription मतलब होता है कि जितना हम लोग ने share issue किया उससे सब्सक्राइब हो रहा है तो उस case में हम लोग pro rata allotment करते हैं pro rata allotment हम लोग को आगे पढ़ना है लेकिन इसका छोटा सा पार्ट हम लोग पढ़ लेए जान लेकिए pro rata allotment मतलब होता है कि allotment करना किसी certain ratio में मतलब कि अगर एक बंदा 10 share के लिए apply कर रहा है तो उसको पांच देना या पांच से कम देना कितना देना वह question में given रहता है ठीक है तो इसी का मतलब होता प्रोराटा allotment करना यह हम लोग का अलग topic है तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसको अच्छे से पढ़ेंगे उस के बाद डिरेक्टर allotment money मांगता है रिसीव रहता है और बाकी का से मी रहता है मतलब की further call made होता है और रिसीव रहता है तो यह था procedure की एक share को कैसे हम लोग issue करते हैं तो आगे आने वाले वीडियो में हम लोग टीएस ग्रिवाल बुक से question भी करेंगे तो अगर आपने चैन और अगर आप कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि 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 कि